mithunchakraborty ने अपने पूरे एक्टिंग करियर में जब भी रियलिस्टिक एक्टिंग वाला संजीदा रोल निभाया है, उन्हें नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। Mithunda की हाल ही में रिलीज बंगाली फिल्म प्रजापति बहुत बड़ी सुपरहिट साबित हुई है और जिसके लिए mithunchakraborty को पहली बार बंगाली सिनेमा में फिल्म फेयर से नवाजा गया है। और अब एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है जो कि mithunchakraborty फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। Mithunda अब एक ऐसा रोल निभाने वाले हैं जिसके लिए 100% mithunchakraborty को फिर से एक बार नेशनल अवार्ड से नवाजा जाएगा। उनकी बंगाली में कुछ बेहतरीन फिल्मों की बात करें तो एकटा नादिर गोल्पो जैसी फिल्मों के लिए उन्हें अवार्ड मिलना चाहिए था, जबकि नहीं मिला था। लेकिन mithunchakraborty के खाते में अब तक 3 नेशनल अवार्ड शामिल हैं और अब चौथा नेशनल अवार्ड की ओर उन्होंने अपना कदम रख दिया है। mithunchakraborty की जो अगली बंगाली फिल्म है उसका नाम है काबुलीवाला। ये Rabindranath Tagore की नॉवेल पर आधारित है। इस पर इससे पहले भी फिल्म बन चुकी थी। साल 1961 में एक बार काबुलीवाला बनाई जा चुकी है, जिसे डायरेक्ट किया था हिमेन गुप्ता ने और इसमें मुख्य भूमिका में थे बलराज साहनी। लेकिन अब इतने सालों बाद ये फिल्म फिर से बनाई जा रही है, जिसे सुमन घोष बनाने वाले हैं। इससे पहले सुमन घोष mithunchakraborty को लेकर कई फिल्में बना चुके हैं, जिसमें नोबेल चोर जैसी फिल्मों को बहुत सारे पुरस्कारों से नवाजा गया था। काबुलीवाला को Rabindranath Tagore ने लिखा था और ये बहुत ही प्रचलित हुआ था। काबुलीवाला की कहानी की बात करें तो इसमें एक अफगानिस्तान से आने वाले बुजुर्ग व्यक्ति जो कि सूखे फल और मेवे बेचता है, जिसकी दोस्ती एक छोटी बच्ची से हो जाती है। इसी दोनों के बीच की ये कहानी को दिखाया गया है जो कि बहुत ही मार्मिक है और इसको mithunchakraborty ने करने के लिए हामी भर दी है और mithunchakraborty चाहते हैं कि वो उनके ज़िंदगी की सबसे बेस्ट फिल्मों में से एक रहे। Mithunda ने अपने इंटरव्यू में बताया है कि उन्होंने इस फिल्म की शूटिंग की तैयारियां शुरू कर दी है। तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you.